Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं कविता और आप देख रहे हैं Coding Curry. फ्रेंड, आज के इस वीडियो में हम बहुत ही इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट को करेंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपको एक मैप दिख रहा है और डिफरेंट कंट्रीज़ में आपको कलरफुल से ये जो मार्कर है वो आपको विजिबल हो रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आज हम क्या करेंगे। मैंने अपने ही चैनल Coding Curry का व्यूज़ का डेटा मैप पर शो किया है और ये जो कलरफुल से आइकन है ये शो कर रहे हैं different different number of views को। सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये प्रोजेक्ट इंटरेस्टिंग लग रहा है तो अभी के अभी वीडियो को कीजिए लाइक और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, because आज आपको बहुत सी चीज़ें सीखने को मिलेंगी। सो फ्रेंड्स, चलते हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और प्रोजेक्ट को करना शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम आ गए हैं अपने विजुअल स्टूडियो कोड में और हमेशा की तरह मैंने एक बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो रेडी करके रखा है। ये HTML की फाइल है जिसमें मैंने एक JS की फाइल अटैच की है जो कि अभी ब्लैंक है और CSS की फाइल में सिंपल एक लाइन का कोड लिखा हुआ है। अब क्योंकि अभी हमने क्या किया है ना, ये हमारा बिल्कुल ब्लैंक है तो अभी आपको पेज में कोई आउटपुट तो नहीं नजर आएगी, बट सबसे पहले हम अपने मैप को सेटअप करते हैं। जैसा कि हमने डेमो में देखा था, हम एक मैप जो है वो यूज़ कर रहे हैं, तो उसके लिए फ्रेंड्स आपको mapbox यूज़ करना है। अगर आपको नहीं पता कि mapbox क्या है तो आप थोड़ा सा उसके बारे में रीड कर लीजिए। इससे हमें क्या होता है ना, डिफरेंट नंबर ऑफ अलग अलग तरीके से हम मैप को बेसिकली यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पे अपना जो लॉगिन है वो करना पड़ेगा, साइन अप कर लीजिएगा और उसके बाद जब आप लॉगिन कर लेंगे तो आपको ये पेज नज़र आएगा। तो आपको क्या करना है, ये वेब वाले जो ऑप्शन है, क्योंकि हम वेबसाइट पे यूज़ कर रहे हैं एज अ वेब पेज, तो आपको ये चूज़ करना है। उसके बाद आप HTML वाले जो सेक्शन है इस पर चले जाइए और ये सिंपल सा फटाफट से जो एक सेटअप होता है वो आपको दे देगा। तो मैं एज it is क्या कर रही हूँ, अपने यहाँ पर जो CSS की फाइल है यहाँ पर इसको इनबिल्ट कर लेते हैं और ये जो हमारी JS की फाइल है इसको भी कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पर इसको कर देंगे पेस्ट। ठीक है, और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपको ये सिंपल सा कोड मिल जाएगा। ये जो डिव है आपको पता ही होगा कि क्या करना है, आपको ये बॉडी सेक्शन में एज it is paste कर देना है। उसके बाद ये जो स्क्रिप्ट है, ये वाली जो स्क्रिप्ट है, मैं क्या करती हूँ, क्योंकि हमने इसके लिए JS file already बना के रखी है तो इसमें सिंपल मैंने इसको कॉपी पेस्ट कर दिया है। अब फ्रेंड्स यहाँ पर आप ध्यान देंगे तो जब आप साइन इन करेंगे ना बेसिकली अकाउंट बना के, तो आपको ये सबका ये जो टोकन है, ये वाला टोकन, जैसे APIs में हमको API की मिलती है, वैसे ही mapbox में साइन इन करने के बाद सबको अपना अपना एक एक्सेस टोकन मिलता है। तो आपको अपना एक्सेस टोकन मिलेगा तो वो आपको यहाँ पर कॉपी पेस्ट कर देना है। ठीक है, तो अभी आप देख सकते हैं हमने अपनी तरफ से कोई भी कोड नहीं लिखा है, सिंपल हमने क्या किया है, सेटअप किया है। और देख सकते हैं आप जैसे ही अपना पेज जब आपका रिफ्रेश होगा तो आपको यहाँ पर जो मैप है वो विजिबल होने लग जाएगा। बट अभी इसमें थोड़ा सा कमी है क्योंकि हमें ये फुल विड्थ और हाइट पे चाहिए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, अगर आप यहाँ पर देंगे ध्यान तो यहाँ पर ये देखिए इसको स्टाइलिंग, इनलाइन स्टाइलिंग हो रखी है जो कि हमें नहीं चाहिए। और क्योंकि इस डिव को क्या दिया हुआ है, मैप आईडी से लगा रखा है। तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे मैप करके हम इसको कर देंगे, इसकी विड्थ बेसिकली 100% करेंगे सो that कि ये 100% पे आ जाए, और हाइट कर देंगे 100 VH, जो कि हर एक व्यू पोर्ट पे इसकी जो हाइट है वो क्या हो, वो 100 ही रहे, मतलब पूरी वाइट हाइट जो है वो बेसिकली गैदर कर ले। तो आप देख सकते हैं अब आपका मैप पूरी स्क्रीन पर आपको विजिबल हो रहा है। बट आपकी अभी क्या है, ये आपको जूम आउट करना पड़ रहा है अलग से, ठीक है। तो ऐसा हमको नहीं चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट he zoom out चाहिए। तो उसके लिए आपको यहाँ JS में जाइए और आप देखेंगे ये क्या है, एक ऑब्जेक्ट है। तो ऑब्जेक्ट में एक प्रॉपर्टी है mapbox की, उसमें आपको लिखना है जूम 1, जो कि है डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी, मतलब आपको डिफ़ॉल्ट बनाना है जूम 1, ठीक है। तो अब आप अगर आप अब इसका क्या, जो आपका मैप है वो लोड होगा तो देखिए zoom out basically by default आपका हो गया है। अब आप में से कई लोगों को लाइट थीम पसंद है तो आप एज it is इस पे कंटिन्यू कर सकते हैं। मुझे थोड़ा अपने मैप को डार्क थीम में लाना है तो उसके लिए मैं यहाँ पर स्ट्रीट V11 की जगह यहाँ पे लिखूंगी डार्क V10। Basically ये कुछ नहीं है, ये mapbox की तरफ से डार्क और लाइट थीम के नेम है। तो अब मैं अपना जो पेज है वो रिफ्रेश करते ही देखिए हमारा जो मैप है वो डार्क मोड में आ गया है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं विद इन अ 2 मिनट, उससे भी कम समय में हमने अपना जो mapbox का सेटअप है वो कर लिया है। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, अब हमारा मेन काम आता है हमारे डेटा को एक्सेस करना, ठीक है। तो डेटा एक्सेस करने के लिए आगे मैं आपको दिखाऊं उससे पहले मैंने आपको बताया कि मैंने यहाँ डेटा के लिए ना अपने ही चैनल का डेटा यहाँ पे लिया है। तो आप में से जिनका भी बेसिकली चैनल होगा तो आपको पता ही है कि आप अपने जो डेटा है एनालिटिक्स का वो जियोग्राफिकली क्या कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स ये जो डाउनलोड होती है ना फाइल, वो होती है CSV format में, और आपको पता ही है कि हम जो डेटा यूज़ करते हैं, गेट करते हैं, वो जेसन फॉर्मेट में करते हैं। तो आप सिंपल सी बात है कि हमें इस CSV file को चेंज करना पड़ेगा जेसन फॉर्मेट में। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर जब आप ऑनलाइन लिखें ऐसे लिख सकते हैं online converter CSV to JSON, आपको पहला ही लिंक इस वेबसाइट का मिल जाएगा। एंड don't worry, इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवा दूंगी। तो आपको करना क्या है, ये जो अपना डेटा है वो यहाँ से कीजिए कॉपी। इनफैक्ट हमें क्या करना है, ये पूरा लेना है कंट्री और व्यूज़ का, जहाँ तक हमारा डेटा आ रहा है, ठीक है। कॉपी करेंगे हम और यहाँ पे इसको सिंपल पेस्ट कर दीजिए और नीचे वाले सेक्शन में आपका ऑटोमेटिकली जेसन फॉर्मेट रेडी हो जाएगा। तो आप यहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करेंगे तो आपको जेसन फॉर्मेट में फाइल जो है वो मिल जाएगी। तो इसी के कॉरेस्पॉन्डिंग मैंने जो भी फाइल मुझे मिली उसका नेम चेंज करके YT views रख दिया और ये जेसन फाइल मेरी यहाँ पे रेडी हो चुकी है, ठीक है, क्योंकि हमें जेसन फॉर्मेट में ही डेटा को गेट करना है। अब हमें पता है कि जेसन के साथ हम एजेक्स पहले यूज़ करते थे, बट अभी हम यहाँ पे Modern JavaScript लेंगे। तो हम क्या करेंगे, fetch api का यूज़ करेंगे और यहाँ पे हम क्या लिख देते हैं, yt views dot JSON यहाँ पर हम लिख देते हैं। और यहाँ से हमें पता ही फेच के साथ हमको क्या यूज़ करना पड़ता है, हमें करना पड़ता है डॉट then. तो कंट्री डेटा के नाम से मैं इसमें क्या करती हूँ, एरो फंक्शन यूज़ करती हूँ। और हम क्या कर सकते हैं, कंट्री डेटा जो हमारे पास है उसको जेसन से पार्स कर सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज़ क्या होगा, रीडेबल फॉर्मेट में रहेगा, हमको इसको पार्स करना है ताकि हम इसको यूज़ कर सकें। तो एक और डॉट then हमें लगाना ही लगाना है। तो हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, फाइनल कंट्री, ठीक है। और हम क्या कर देंगे, यहाँ पर फिर से एक एरो फंक्शन लेंगे और अब यहाँ पे हम इस अपने जो डेटा है उसको कंसोल करके देखते हैं कि भाई हमारे पास ये जो फाइनल डेटा के रूप में ये जो हमारा आ रहा है फाइनल कंट्री, ठीक है। तो इसको हम सेव करके जस्ट कंसोल करवा रही हूँ मैं। तो चलते हैं हमारे इस पे और जब हम यहाँ पे इसको कंसोल करेंगे तो चल देखते हैं कि हमें कुछ डेटा मिलता है कि नहीं मिलता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये देखिए, ये आपको एरे के रूप में ये सारा का सारा डेटा जो अभी हमने जेसन बनाई है वो सारा यहाँ पर आपको मिल रहा है, ठीक है। तो अब क्योंकि ये एरे है तो आप समझ ही गए होंगे हमें क्या करना है, हमें इटरेट करना है सिंपल। तो एरे है तो हमें पता है कि हम Map मेथड को ईजिली यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हम कुछ नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे Map मेथड यूज़ करेंगे और यहाँ पर अब हम क्या करेंगे, console.log करके अगर हम lm पूरा देखें, lm करते हैं और ये वाला जो कंसोल है इसको कमेंट कर देते हैं। तो अब आप देखेंगे, एक बार मैं रिफ्रेश कर लेती हूँ पेज को, ठीक है। तो अब देखिए सारा का सारा डेटा हमें एक एक करके यहाँ पर इटरेट हो गया है। अब डेटा में हमें क्या मिल रहा है, इस एरे के अंदर फिर से फर्दर ऑब्जेक्ट हैं जिसमें कंट्री एक की है और उसकी वैल्यू इन है। ऐसे अलग अलग कंट्रीज़ की अलग अलग वैल्यूज़ हैं और व्यूज़ हैं, ठीक है। तो हमें जैसा भी चाहिए, अगर हम lm.country कर देंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, सिर्फ और सिर्फ कंट्रीज़ के नेम यहाँ पर हमको अलग अलग करके मिल जाएंगे। देखिए, ये देखिए कंट्री के जो कोड है बेसिकली वो हमको मिल रहा है, ठीक है, फाइन। तो अब हमें क्या करना है, सेकंड टास्क हमारा क्या है, उन व्यूज़ का, मतलब कंट्रीज़। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। यहाँ पे मैं इसको कर लेती हूँ व्यूज़, ठीक है। तो चलिए अब हमको क्या मिलेगा, हर एक कंट्री के अकॉर्डिंग हमको उसके व्यूज़ यहाँ पर मिल जाएंगे। देखिए ये कंट्री के कोड है, ये IN India है तो यहाँ पे 1,14,942 इसके व्यूज़ हैं, ठीक है। ऐसे ही पाकिस्तान है तो इसके व्यूज़ हैं, बांग्लादेश है, इसके कॉरस्पॉन्डिंग सबके व्यूज़ हमें मिल गए। बट हमें क्या करना है, इन कंट्रीज़ को इन कंट्रीज़ को क्या करना है, अपने मैप यहाँ पर प्लॉटिंग करनी है बेसिकली, ठीक है। अब आपको पता ही है कि हमें प्लॉटिंग करने के लिए, शो करने के लिए अलग अलग जगह पे हमें क्या चाहिए। बिल्कुल सोचिए, पॉज करके अगर आप सोचेंगे तो आप मतलब थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे तो आपको पता लगेगा कि हमें latitude और longitude की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि हमारे इस जेसन में latitude और longitude नहीं है, क्योंकि वहाँ से हमें यूट्यूब से नहीं मिलता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, उसके लिए हमें फिर से गूगल पे जाके हम कुछ ऐसा करते हैं, all country latitude longitude git करके। तो गिट में हमारे पास एक पहली ही ये जो लिंक आ जाता है, इसका लिंक भी मैं आपको बेसिकली दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ से दे सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ना हमको एक ऑब्जेक्ट मिल गया है, अलग अलग उसके अंदर एरे हैं, तो हर एक कंट्री के कॉरेस्पॉन्डिंग latitude और longitude की वैल्यू हमको यहाँ पर मिल गई है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, बिल्कुल यहाँ पे इसको कीजिए पेस्ट और इसका नाम जो है वो हमें लिख देना है। तो हम लिखते हैं कंट्री लैट लॉन्ग डॉट JSON, ठीक है। तो ये करा हमने और यहाँ पर हमारी जो जेसन फाइल है वो रेडी हो गई है। सो फ्रेंड्स, हमें क्या करना है, इस कंट्री लैट लॉन्ग जो अभी अभी जेसन हमने रेडी की है उसका डेटा भी हमें क्या करना है, फेच करना है। तो हम इस वाले then के अंदर हैं ही हैं, इस वाले then के अंदर, मैप के अंदर, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम फिर से इसको रिटर्न लगा के fetch api का यूज़ करेंगे इनर पार्ट के लिए, और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, जो अभी अभी हमने जेसन रेडी की है वो हम यहाँ पर यूज़ करेंगे। और उसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले हमें कंट्री डेटा लेट लॉन्ग, ठीक है, इसको ऐसे करके हम क्या करेंगे, एरो फंक्शन यूज़ कर रहे हैं, कंट्री डेटा लेट लॉन्ग। अगर आपको ये लंबा लग रहा है नाम, मैं जस्ट रेलिवेंट रखने की कोशिश कर रही थी, तो आप कोई भी रख सकते हैं, ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है नेम रखने में। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, फिर से एक नाम लेते हैं कंट्री डेटा फाइनल करके, और एरो फंक्शन हम यूज़ करेंगे और क्या करेंगे, इसको कंसोल करके देखते हैं कि हमारा जो डेटा है, हमारा जो अभी अभी डेटा है फाइनल ये वाला, वो आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम देखें रिफ्रेश करके, तो आप देखेंगे कि हमें ये देखिए ये वाला जो डेटा है ये बिल्कुल हमको सक्सेसफुली यहाँ पर मिल रहा है, ठीक है। तो हम देखेंगे कि हमारे पास क्या है, ये ऑब्जेक्ट है पहले तो, फिर ऑब्जेक्ट के अंदर क्या है, ये एरे की फॉर्मेट में हमको latitude और longitude की वैल्यू यहाँ पर हमको मिल रही है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, हमारे पास दो अलग अलग जेसन है, एक तो ये वाली जेसन है जिसमें कि हमारी स्टार्टिंग के व्यूज़ वाली, और इस वाली कंट्रीज़ में क्या है, हमारे पास उन कंट्रीज़ के कोड के कॉरेस्पॉन्डिंग latitude और longitude की वैल्यू है। तो हमको कुछ ऐसा करना पड़ेगा कि इन दोनों को हम कनेक्ट करके फाइनल आउटपुट latitude और longitude की वैल्यू हम ले पाएँ। तो अगर फ्रेंड्स यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो हमारे पास ये जो कंट्री कोड है ये कैपिटल में आ रहा है और ये वाले जो हमने अभी अभी बनाया ये वाला, इसमें क्या आ रहा है, स्मॉल में आ रहा है, तो गड़बड़ हो सकती है। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, हम अपने जो कंट्री कोड है ये वाला, ठीक है, जो अभी हमको मिल रहा था, तो वो सबसे पहले हम यहीं पर क्या करते हैं, यहीं पर हम इसको क्या कर लेते हैं, हम ना एक वेरिएबल बेसिकली मैं बना लेती हूँ फाइनल नेम का, और हमने देखा था कि lm dot country करने से हमको कंट्री कोड मिल रहा था हमारे व्यूज़ वाली फाइल का, ठीक है, व्यूज़ वाली जो हमने बिल्कुल स्टार्टिंग में किया था। तो उसके लिए अब उसको लोअर केस में हमें कन्वर्ट करना है। तो हमें पता है कि हमारे पास एक मेथड होता है टू लोअर केस, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करते हैं, अगर इसको कॉन्सोल करवाएं, किसको, इनको कमेंट कर देते हैं पहले वालों को, और अभी हमने फाइनल वाला जो है वो कॉन्सोल करवा रही हूँ, ठीक है। मुझे ये देखना है बेसिकली कि लोअर केस में आए कि नहीं आए। तो देखिए अब मेरे जो कंट्री कोड पहले कैपिटल में थे वो अब लोअर केस में आ गए हैं, तो अब हमें मैच करना ईजी हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना है, मैं एक और वेरिएबल बनाती हूँ longitude लॉन्ग करके बेसिकली। अब मुझे क्या करना है, जो मेरा ये आ रहा था ना कंट्री डेटा फाइनल, इसके एरे में मुझे क्या पास कर देना है, मुझे पास कर देना है इस लॉन्ग को, ठीक है। और अब मैं इस लॉन्ग को अगर यहाँ पे आपको कॉन्सोल करके दिखाऊं तो मुझे मेरा डेटा मिल जाना चाहिए। बट यहाँ पर क्या हो रहा है, इनिशियलाइजेशन का प्रॉब्लम हो रहा है। तो देख लेते हैं कि longitude करके कुछ मैंने longitude, इसको मैं क्या करती हूँ, इसी को कॉपी करती हूँ यहाँ। मुझे longitude नहीं करना है, सॉरी, यहाँ पे मुझे फाइनल वाले को पास करना है, ठीक है। और इस लॉन्गी को मैं यहाँ पर अगर पेस्ट करूँगी तो मुझे क्या मिल जाएगा, मुझे मेरा डेटा ये देखिए यहाँ पर मिल गया है, ठीक है। ये देखिए, अगर आपको यहाँ पे अब डाउट हो रहा है तो हम यहाँ पे एक चीज़ करके मैं आपको दिखाती हूँ। इसी कॉन्सोल को मैं यहाँ पर इसको फाइनल करके दिखाती हूँ और यहाँ पे आपको लॉन्गी, अब आपको क्लियर हो जाएगी चीज़ें। देखो मैं यहाँ पे इसको रिफ़्रेश करती हूँ, देखिए ये देखिए, सॉरी मुझे यहाँ पर फाइनल करना है, फिर से मिस्टेक, छोटी छोटी मिस्टेक्स हो जाती हैं कभी कभी। ये देखिए अब हमें क्या मिल रहा है, देखिए हर एक कंट्री हर एक कंट्री के कॉरेस्पॉन्डिंग हमको क्या मिल रहा है, ये देखिए उसका latitude और longitude वैल्यू हमको मिल गई है सिंपल। तो हमें क्या करना है, अब हम अपने यहाँ पर ये mapbox जो था वहाँ पर जाएंगे और आपको इसके डॉक्यूमेंटेशन में ये जो पहला है ना mapbox GL JS, इस पे जाना है, ठीक है। और यहाँ जाने के बाद आपको एग्जाम्पल वाले टैब पे करना है क्लिक, और यहाँ पे आपको लॉट्स ऑफ जो एग्जाम्पल है ना वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। कोई एनिमेटेड है, कोई आपको कस्टम इमेज यूज़ करनी है तो, बट यहाँ पर अब हम सिंपल अपने प्रोग्राम को रखते हुए मैं मार्कर सर्च करूँगी तो आपको ऐड अ डिफ़ॉल्ट मार्कर जो है वो ऑप्शन यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। हमको कुछ इस टाइप का जो डिफ़ॉल्ट मार्कर है वो लेना है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि हमको ये वाला जो कोड था एक्सेस टोकन वाला, ये सब पहले से ही हमको मिला हुआ है। तो हमारा ये वाली जो चीज़ है, ये वाला मार्कर वाला, इसको करना है कॉपी। हम कॉपी करके क्या करेंगे, इसी के अंदर यहाँ पर कर देंगे इसको पेस्ट, ठीक है। यहाँ पर मैंने इसको पेस्ट किया और अपने फॉर्मेट कर लेती हूँ थोड़ा सा डॉक्यूमेंट ताकि अच्छा नज़र आए। तो इस वेरिएबल को तो मुझे, मतलब इस वाले ऑब्जेक्ट को मुझे स्टोर नहीं करना है, तो मैं यहाँ पर सिंपल ऐसे कर देती हूँ। अब आप यहाँ पर देखेंगे कि आपको सेट longitude और latitude करके ये दो वैल्यूज़ आपको मिल रही हैं, ठीक है। तो इसको मिलने से पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, दो अपने latitude और longitude भी बना लेंगे। तो उसके लिए हमें क्या करना है, हम यहाँ पर ऐसे करेंगे लेट latitude, स्पेलिंग सही होनी चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, लॉन्गी करके यहाँ पर इसका, क्योंकि हमें दो मिल रहे थे ना एरे में, तो 0 वाले इंडेक्स से हमें latitude मिलेगा और 1 वाले इंडेक्स से हमको क्या मिलेगा, longitude मिलेगा, longitude, ठीक है। तो अब हमारे पास हमारे latitude और longitude मिल गए हैं। बट यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि जो मार्कर है ना उसमें हमको सबसे पहले longitude लिखना है ये वाले में, और इस वाले में सेकंड वाले पैरामीटर में आपको latitude लिखना है, ठीक है। तो कई लोग मिस्टेक कर देते हैं, तो इस बात का आपको रखना है ध्यान। तो हम यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे और latitude को यहाँ पर इस वाली जगह पे क्या कर देंगे, पेस्ट कर देंगे, एज सिंपल एज that, ठीक है। सेव करने के बाद अगर हम यहाँ पे जाएंगे तो आप देख सकते हैं हमारा टास्क ऑलमोस्ट फ्रेंड्स ऑलमोस्ट 95% जो है वो हमारा टास्क यहाँ पर हो गया है, ठीक है। बट यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, सारे के सारे मार्कर्स जो हैं ये बेसिकली क्या शो कर रहे हैं कि किस किस कंट्री में हमारे जो Coding Curry है वो देखा जाता है, ठीक है। बट हम अपने व्यूज़ को डिफ्रेंशिएट करना चाहते हैं, तो उसके लिए कलर से डिफ्रेंशिएट करना है हमको। तो हम यहाँ पे ये ऑब्जेक्ट ऐसा बना के अगर मैं यहाँ पर क्या कर दूँ, अपने मार्कर को का कलर जो है वो चेंज करना चाहूँ, रेड करूँ, तो आपको क्या मिलेगा, ये जो मार्कर है वो रेड हो गए। बट हमें कंडीशन लगानी है, तो कंडीशन के लिए लगाने के लिए हम यहीं पर क्या करते हैं, हमको व्यूज़ गेट करने हैं। तो मैं क्या करूँगी, यहाँ पर YT views करके क्या करूँगी, एक वेरिएबल बना लूँगी। और मुझे वेरिएबल कहाँ से मिल रहा था, ये lm dot country करने से तो हमें कंट्री मिल रहा था, और lm dot अगर मैं views करती हूँ तो मुझे views यहाँ पर मिल रहे थे, हमने देखा था, ठीक है। तो अब इसी के बेस पे ये वाली जो हमने बनाया yt views, इसी के बेस पे हम एक कंडीशन यहाँ पर लगा देंगे if else की। तो हम if else की कंडीशन में क्या लिखेंगे, इफ़ अगर yt views जो हैं वो ग्रेटर देन 100 हैं तो हम क्या करेंगे, जो हमारा कलर है वो क्या हो जाए, इक्वल टू हो जाए किसके, ग्रीन के, ठीक है, ये ग्रीन के इक्वल हो जाए। और अगर हमें मल्टीपल कंडीशंस लगानी है तो हमें पता है कि हम क्या लगाते हैं, एल्स if लगाते हैं, ठीक है। तो एल्स if में yt views जो ग्रेटर देन अगर 50 है तो क्या हो, जो कलर है बेसिकली वो क्या हो जाए, येलो हो जाए, ठीक है। तो ये येलो आ जाएगा। और एल्स मतलब कि इससे भी कम होते हैं तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे इस कलर को क्या, रेड। आप चाहे तो कोई भी कलर यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ऐसे यूज़ किया आपने, उसके बाद इस कलर को, ये वाला जो कलर है, अब यहाँ पे आपको रेड देने की बजाय क्या कर देना है, कलर को एक कॉलन करके कलर कर देना है। अब क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है तो हम सेमी कॉलन बेसिकली नहीं लगाएंगे। अब आप देखिए तो हमारा क्या हो गया, कलर से डिफ्रेंशिएट हो रहा है, मतलब कि ये जहाँ पर भी आप ग्रीन देख रहे हैं वो हमारे क्या है, वो हमारे मोर देन 100 व्यूज़ हैं, वहाँ पे हमारे मोर देन 100 करके व्यूज़ आते हैं। और ये येलो वाले हैं वहाँ पे मोर देन 50, और जो रेड वाले हैं वो लेस देन 50 जो हैं वो व्यूज़ देखे जाते हैं, ठीक है। तो ये देखिए आप ऐसे ऐसे करके देखेंगे तो आपका पॉपुलेट होता जाएगा। तो यही था आज का वीडियो फ्रेंड्स, I hope आपको mapbox भी सीखने को मिला होगा। मल्टीपल आप अगर अपने डेटा को एक्सेस करना चाहते हैं तो फेच के अंदर फेच कैसे यूज़ करना है वो भी आपका क्लियर हुआ होगा, और CSV to JSON कैसे होता है और दो JSON को कैसे हम मर्ज कर सकते हैं, बहुत कुछ आपने सीखा होगा। एंड I hope friends आपके लिए मतलब कि यूटिलाइज तो रहे ही होगा वीडियो। तो फ्रेंड्स जल्दी से जल्दी इस वीडियो को कीजिए लाइक और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए, WhatsApp, Facebook, Twitter, any LinkedIn, कहीं पर भी आपके फ्रेंड्स इसको यूज़ करते हैं तो यहाँ शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को भी कीजिए प्रेस, ताकि ऐसे ही ऑसम वीडियोज़ आपको मिल सके सबसे पहले। सो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।